हेलो स्टूडेंट्स, आज का वीडियो हमारा determination of income, output and employment chapter पर है, जो कि एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट यूनिट है और सीबीएसई बोर्ड एग्जामिनेशन में वो 12 मार्क्स गेन करवा सकती है आपको। इसी पर एक पहला चैप्टर हम लेते हैं Aggregate Demand और एग्रीगेट सप्लाई, जो कि बेसिक कंसेप्ट्स रिलेटेड है। तो आइए चलते हैं, हम इस चैप्टर के डिटेल्ड स्टडी को देखते हैं। यहाँ पर बेटा हमने एक माइंड मैप के फॉर्म में लिया हुआ है, जिसमें से आपको इफेक्टिव डिमांड दिखाई दे रहा है, ठीक है। इफेक्टिव डिमांड एक ऐसा पॉइंट है जहां पर Aggregate Demand और एग्रीगेट सप्लाई सम अप होते हैं, राइट, एक दूसरे से को इंटरसेक्ट करते हैं और उस पॉइंट को हम लोग इफेक्टिव डिमांड कहते हैं, राइट। तो Aggregate Demand हमने यहाँ पर आपको दिखाया है कि it is dependent upon the consumption demand and investment demand, and consumption demand depends upon the disposable income and propensity to consume. Propensity to consume depends upon the average propensity to consume and marginal propensity to consume. It is of two in kinds, right, and it is calculated in this way. इसी तरह से आप देख सकते हैं investment demand, rate of interest और मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल पर डिपेंडेंट है। तो इसी तरह से हम एग्रीगेट सप्लाई के डिपेंडेंट फैक्टर्स को देख सकते हैं। इसमें हम लोग, मैंने ये ट्राई किया है कि ये एक दूसरे के साथ किस तरह से डिपेंडेंट रहते हैं, वो एक जिस्ट हमने आपके लिए तैयार कर लिया है, ठीक है। तो वन बाय वन हम एक एक फैक्टर्स को यहाँ पर लेंगे, जो कि ये जो चार्ट है वो आपके लिए काफ़ी वैल्यूएबल, अ, रहेगा, राइट। तो चलिए देखते हैं हम लोग Aggregate Demand क्या होता है। पहले एक एक हम लोग टॉपिक को यहाँ पर लेंगे। Aggregate Demand क्या होता है? Actually aggregate demand is the total demand for all the goods and services in the entire economy, right. तो ये मतलब क्या है कि ये जितनी भी डिमांड गुड्स और सर्विसेज के डिमांड जो कि पूरी इकोनॉमी के अंदर है, उसके बारे में ये Aggregate Demand बात करता है। अभी इससे पहले आपने मार्केट डिमांड के बारे में भी बात की होगी, राइट। माइक्रो Economics में बेटा आपने मा-, मार्केट डिमांड के बारे में बात की, तो how it is different, right, ये कैसे एक दूसरे के साथ डिफरेंट है। तो market demand actually it is for one commodity, right. यहाँ पर हमने क्या देखा बेटा, ये सिर्फ और सिर्फ सिंगल कमोडिटी के लिए है, मगर Aggregate Demand ये सारे एंटायर इकोनॉमी के लिए है। It is not for a single market, it is for the whole economy, right children? So aggregate demand एक मैक्रो इकोनॉमी के कंसेप्ट्स में हम लोग देख सकते हैं और यहाँ पर इस वजह से ये दोनों एक दूसरे के साथ डिस्टिंग्विश करते हैं, डिफरेंट होते हैं, क्योंकि मार्केट में हमने सिंगल कमोडिटी के बारे में बात की थी। इस तरह से अब अगर हम लोग इसके फॉर्मेट में देखेंगे तो मार्केट डिमांड हमारा प्राइस रिलेटेड कंसेप्ट होता है, राइट, जो कि इनवर्स रिलेशनशिप शेयर करता है, राइट। मार्केट डिमांड हमारा क्या करता है बेटा? प्राइस से रिलेट करता है, क्लियर? प्राइस से रिलेट करता है, जो कि इनवर्स रिलेशनशिप, इनवर्स मतलब ऑपोजिट रिलेशनशिप, जो कि आपने ऑलरेडी इसको पढ़ा हुआ है, है ना। लेकिन अगर हम लोग इसकी बात करते हैं Aggregate Demand की, तो वो इस चैप्टर में हमारे पास जो है इनकम से के साथ इसका रिलेशनशिप बताया गया है, क्लियर? तो इनकम के साथ अगर हम लोग बताएंगे इसका रिलेशन, तो वो कुछ आपका इस फॉर्मेट पर आएगा, एडी, राइट, इस फॉर्मेट पर आएगा, जो कि अभी हम और भी एलोबोरेट करेंगे पिक्चर्स के साथ, डायग्राम्स के साथ, ओके। आप देख सकते हैं यहाँ पर जीरो। सो यहाँ पर हमने क्या लिया बेटा? यहाँ पर हमने एडी लिया और यहाँ पे हमने इनकम लिया, right. Y stands for income, जो कि आपको पहले पता है, बताया गया है पिछले वीडियोस में। सो, ये Y यहाँ एडी के साथ आप देख सकते हैं इनकम का किस तरह का रिलेशन है बेटा, it is a direct relation. So इसलिए ये इस फॉर्मेट पे पॉजिटिव रिलेशन के साथ एडी आपको दिखाई देगा। इस चैप्टर में हम इसी कंसेप्ट को लेकर के चलेंगे, राइट। तो अब हम आइए देखते हैं इसके कंपोनेंट्स को बेटा, ठीक है, एडी और उसके कंपोनेंट्स, जो कि मैक्रो इकोनॉमी के कंसेप्ट से हम लोग इसमें ये कंपोनेंट्स देंगे, ठीक है। Household consumption expenditure, private investment expenditure, government expenditure and net exports, right. तो ये aggregate demand means I had told you ना कि ये एंटायर इकोनॉमी का डिमांड है, जिसकी वजह से ये हमने इसके डिमांड को डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में डिवाइड कर दिया। क्लियर? क्या क्या डिवाइड किया? कंजम्पशन एक्सपेंडिचर किसका? हाउस होल्ड का। हाउस होल्ड मतलब प्राइवेट इंडिविजुअल्स की बात हमने कही, ठीक है ना, या प्राइवेट इंडिविजुअल्स या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, जो फर्म्स हैं, कॉर्पोरेट हाउसेज हैं, उन सभी की बात हमने यहाँ पर की। तो household consumption expenditure, then private investment expenditure, ये it is for this section is for investors, producers, clear. तो ये हमारा सेकेंड सेक्शन है क्या, इन्वेस्टर के लिए।
थर्ड है हमारा गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। गवर्नमेंट भी हमारे बहुत सारे एक्सपेंडिचर्स करती है इकोनॉमी में, और वो किस फॉर्मेट पे, एक तो डायरेक्ट परचेज करती है, दूसरा एज अ इन्वेस्टर्स भी करती है, ठीक है। तो वो इन्वेस्टमेंट भी करती है और वो परचेसेस भी करती है, डोमेस्टिक परचेज करती है लोगों के लिए। क्लियर चिल्ड्रन? तो वो उसके बहुत सारे वेलफेयर मोटिव्स भी होते हैं जो कि जिसमें वो एक्सपेंडिचर करती है, ठीक है। तो गवर्नमेंट को भी हमने यहाँ गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर को भी हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, इसको भी नहीं छोड़ सकते। प्लस ये नेट एक्सपोर्ट्स, ठीक है। तो नेट एक्सपोर्ट्स जो है X minus M means exports minus imports जो है नेट एक्सपोर्ट्स की वैल्यू गेन करवाता है, ठीक है ना। तो इस तरह से हमने इसमें four different components of aggregate demand के लिए हैं जो कि प्रोफेसर केन्स ने इसको यहाँ पर बताया है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग कंजम्पशन डिमांड पर, राइट। कंजम्पशन डिमांड हमने आपको बताया था ना कि यहाँ पर एडी हमारा कंजम्पशन डिमांड और इन्वेस्टमेंट डिमांड पर डिपेंड करता है, ठीक है। कंजम्पशन डिमांड और इन्वेस्टमेंट डिमांड पर डिपेंड करता है, क्योंकि हमने we had taken the four different components, ठीक है। But for the simplicity Keynes has has only explained it with two aspects, okay, that is the consumption demand and investment demand, okay, fine. So अब ये what is consumption demand, right, ये किस किस चीज़ों पर डिपेंड करता है। तो an any individual or an economy is guided by psychological law of consumption, है ना। जो भी केन्स ने, प्रोफेसर केन्स का ये जो है सारा मैक्रो इकोनॉमी के जो भी कंसेप्ट्स हैं वो बेसिकली उन्हीं पर बेस्ड है, ठीक है। तो ये हमारी साइकोलॉजी में होता है कि हम लोग जो है इनकम बेस्ड कंजम्पशन करते हैं, राइट right? अगर जैसे जैसे हमारी इनकम इंक्रीज करती है वैसे वैसे हमारा कंजम्पशन कैपेसिटी भी बढ़ती है, राइट right? लेकिन एक चीज़ याद रखने की बात है कि कंजम्पशन हमारी इंक्रीज तो करती है इनकम के साथ, लेकिन जितना इनकम इंक्रीज करती है बेटा उससे थोड़ा सा उस प्रोपोर्शन पे हमारा कंजम्पशन इंक्रीज नहीं करता है, क्योंकि हम कुछ इनकम को, ये हमारी टेंडेंसी होती है कि कुछ इनकम को हम सेव भी करना चाहते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग इस कंसेप्ट को भी यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन अभी यहाँ पर हम कंजम्पशन डिमांड को देखते हैं यहाँ कि says that the income of an individual is rises as he is inclined to save more and consumes less. Okay?
ये हमारी साइकोलॉजी है, ठीक है। अब ये डिपेंड किस में करती है, डिस्पोजेबल इनकम और प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम पर, ठीक है। सो ये डिस्पोजेबल इनकम क्या होती है, what is disposable income? Disposable income मतलब वो इनकम जो कि आप रेडी टू डिस्पोज ऑफ करने के लिए अपने विशेस के अकॉर्डिंग, अपने विल विलिंगनेस के अकॉर्डिंग जो इनकम आप स्पेंड करना चाहते हो, उस इनकम को हम लोग क्या कहते हैं, डिस्पोजेबल इनकम, राइट चिल्ड्रन, ठीक है। तो डिस्पोजेबल इनकम मतलब ऐसी इनकम जो कि एक कंपल्शन, जितने भी कंपलसरी पेमेंट्स हैं वो सारे पेमेंट्स को जब हम लोग हटा देते हैं तो वैसी इनकम हमारी डिस्पोजेबल इनकम कहलाती है, राइट। लाइक फीस है, फाइन्स है। फाइन मतलब क्या, अगर आप जो है बाइक चला रहे हो और किसी तरह से आपने ट्रैफिक के जो रूल्स हैं उसको ब्रेक किए तो आपको फाइन पे करना पड़ेगा। कोई इसको देना चाहता है बेटा? कोई नहीं देना चाहता है, ठीक है। तो आपने उसको कंपल्शन में दिया। तो ऐसे पेमेंट्स जो कि हम लोग जो है कंपल्शन में देते हैं उसको अगर हटा दें अपनी सैलरी के पार्ट से, तो वो जो इनकम बची वो हमारी डिस्पोजेबल इनकम कहलाती है, राइट। तो कंजम्पशन, क्योंकि वो हम वैसी इनकम हमारे पास हाथ में आई जिसको हम अपनी विशेस के अकॉर्डिंग डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं, एक्सपेंडिचर कर सकते हैं, कोई भी चीज़ परचेज कर सकते हैं, राइट। तो ये डिस्पोजेबल इनकम पे। और दूसरा है हमारा प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, मतलब कि किसी की भी, किसी भी इंडिविजुअल की या फिर इकोनॉमी एज अ होल, चूंकि मैक्रो इकोनॉमी में हम पढ़ रहे हैं तो उसमें लोगों की टेंडेंसी क्या है, इंक्लाइनेशन क्या है, क्या वो ज़्यादा कंजम्पशन हैबिट्स में है या फिर वो कम कंजम्पशन हैबिट्स में है, उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। अगर वो ज़्यादा कंजम्पशन हैबिट्स में है तो वो ज़्यादा कंज्यूम करेंगे, राइट। तो this is what the propensity to consume. इस फै-, इस फैक्ट को हम लोग जो है बाद में भी बहुत ही डिटेल्ड में इसे आगे के वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं। Now the point is disposable income and consumption, right. तो ये जो पॉइंट है हमारा, ये अब इसमें कंजम्पशन हमारा दो तरह के फंक्शंस में आपको दिखाई देगा, राइट। एक है general function, that is consumption have the functional relationship with income. Y stands for income, F stands for functional relationship, right, and C stands for consumption. Okay, fine. So consumption have the functional relationship with income.
It means what? जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे लोगों के कंजम्पशंस भी बढ़ेंगे, राइट? अब हम लोग देखते हैं बेटा कि हमारा प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या है, राइट? तो प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम मैंने जैसा आपको बताया था कि ये है हमारा हैबिट यानी इंक्लाइनेशन, टेंडेंसी। तो इसको अगर हम लोग जो है एक शेड्यूल है ना, एक शेड्यूल के फॉर्म में बात करेंगे तो वो हमारा एक कंजम्पशन हैबिट को हमारे पास दिखाएगा। लाइक like ये लेवल ऑफ इनकम आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है, और ये कंजम्पशन आपको दिखाई दे रहा होगा। तो ये अगर इस शेड्यूल को प्रॉपर अगर हम लोग रीड आउट करें, स्टडी करें, तो इसमें हमें प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम दिखाई देगा, राइट? कि अगर इनकम जीरो थी तो व्हाट वाज द कंजम्पशन, अगर 50 आई तो what was the consumption. So at each case अगर हम देख रहे हैं तो जैसे जैसे हमारी इनकम बढ़ी बेटा वैसे वैसे हमारे कंजम्पशंस भी बढ़ते गए। This is what the propensity to consume through a schedule. हम लोग इसको अगर दो शेड्यूल्स को, दो डिफरेंट कॉलम्स को देखते हैं तो वो हमारे प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम को दिखाई देगा, है ना। अब एक बहुत ही दो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं यहाँ पर आपके पास, दैट इज ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से tendency of the consumer to spend में average propensity to consume and marginal propensity to consume, right. तो ये हम आपके पास जो है शेड्यूल के फॉर्म में भी और और डायग्राम के फॉर्म में भी इसको हम यहाँ पर स्टडी करेंगे। एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या है? ये है total consumption upon total income, right children. ये अगर आप देखोगे कि C upon Y, total consumption upon total income के साथ ये हम इसको जो है कोरिलेट कर सकते हैं, जो कि एक हम पॉइंट अगर मान लीजिए हमने यहाँ से इस पॉइंट पर हमने इसका नेम असाइन किया के, राइट। सो के में अगर हमने देखा कि एक लाइन अगर हमने ड्रॉ की, ये 200 और प्लस ये 200, राइट। सो ये 200 200 पर हमारा जो पॉइंट आया वो हमारा क्या आ गया बेटा, ये हमारा आ गया average propensity to consume means what, total upon total income. This is the income column and this one is the consumption column. लेकिन अगर हम मार्जिनल प्रोपेंसिटी की बात, कोई भी एक, राइट, इसका मतलब क्या हुआ, एवरेज प्रोपेंसिटी मतलब कोई एक पॉइंट, जिसके थ्रू हम लोग जो है मेजरमेंट कर सकते हैं total, right, total consumption upon total income को हम यहाँ पर बता सकते हैं। लाइक बट अगर मार्जिनल प्रोपेंसिटी की बात होगी तो वहाँ पर हमारे पास जो है यहाँ एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट को स्विच ओवर जब हम करते हैं तो हमारा वो एमपीसी कहलाता है, दिखाता है। जैसे उसका हमने change in consumption upon change in income के फॉर्म में हमने इसको कैलकुलेट किया। चेंज हमारा जो है स्मॉल चेंज डेल्टा से डिनोट किया जाता है, delta C upon delta Y. Y as you know it is a income, right children. So अब यहाँ पर देख रहे हैं आप, यहाँ पर देख सकते हैं कि डेल्टा वाई अगर हमने इस पॉइंट से पॉइंट ए से पॉइंट बी तक अगर हम गए तो हमारे पास क्या आ गया, इस पॉइंट से इस पॉइंट को, को हम जो है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम के फॉर्म में चेक कर सकते हैं, राइट। तो ये जो फॉर्मेट है देखिए आप, वर्टिकल लाइन हमारी कंजम्पशन कर्व की है और ये हॉरिजॉन्टल लाइन जो है वो हमारी इनकम के फॉर्म में है। तो यहाँ पर हमारा यहाँ से यहाँ तक हम गए तो डेल्टा वाई आ गया और यहाँ से यहाँ गए हमने हमारा तो डेल्टा सी आ गया। तो ये टू बी स्विच ओवर जब हमने किया तो वो हमारा आ गया point M P C, right children. अब हम देखते हैं कि ये डिफरेंस क्या है एपीसी और एमपीसी में। जैसा कि आपने देखा, it is the ratio of total consumption expenditure to total income at a point of time, है ना। पॉइंट ऑफ टाइम में एक कोई एक डे निश्चित, कोई एक ड्यूरेशन निश्चित कर लिया गया है ना, एक पॉइंट निश्चित कर लिया गया। इससे हम लोग जो है एपीसी कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर हम लोग ड्यूरेशन की बात करते हैं तो उसमें हमारा पीरियड ऑफ टाइम आएगा। एज फॉर एग्जाम्पल अगर आपने देखा कि पॉइंट ऑफ टाइम की बात में अगर हमने डाल दिया एक डेफिनेट पॉइंट की बात किया तो थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी अगर हमने डाल दिया तो वो क्या हो गया, एक डेफिनेट पॉइंट या डेफिनेट डे की बात हमने की, राइट। लेकिन अगर ड्यूरेशन की बात हमने की तो for the whole day, for the whole year, right, तो फॉर अ होल मंथ या ड्यूरिंग अ मंथ, तो ये सारा क्या है, ड्यूरेशन। तो जब भी हमारा एमपीसी की बात होगी तो वो ड्यूरेशन में हम लोग मेजरमेंट कर सकते हैं, लेकिन अगर एपीसी की बात हुई तो एक पॉइंट की बात कहा गया है इसमें, राइट। एक पॉइंट पे हम इसको, इसका मेजरमेंट करेंगे। जैसे हमने यहाँ पर पॉइंट के की बात की, लेकिन यहाँ पर हमने किसकी बात की, यहाँ पर ए टू बी की बात की। तो ए टू बी तक जाने में जो ड्यूरेशन, अ, हमारे पास लगा वो हमारा एमपीसी कहलाया। क्लियर? अब आता है, यहाँ देख सकते हैं आप सिंबॉलिकली, ये हमारा APC equals to C upon Y, लेकिन इसको हम लोग delta C upon delta Y कह सकते हैं। A point on the consumption curve, ये आ गया APC equals to 1 at the break even point, जो कि हम बेटा एक डायग्राम के साथ भी इसको देख सकते हैं, ठीक है, कि इस ब्रेक इवन पॉइंट क्या है। ये हमारा इनकम, जो कि इस कंसेप्ट को अभी हम और आगे देखेंगे जब हम एग्रीगेट सप्लाई को करेंगे। अभी ये हमारा इनकम जो कि 45 डिग्री पर कट करता है, ठीक है, आगे के वीडियो में है ये एक्सप्लेनेशन। यहाँ हमारा आया ब्रेक इवन पॉइंट, ये हमारा कंजम्पशन कर्व, राइट। यहाँ पर हम कंजम्पशन कर्व ले, कंजम्पशन पॉइंट लेंगे वाई एक्सिस पर। ये हमारा इनकम, ये कंजम्पशन, राइट। ये हमारा बीईपी पॉइंट आया। बीईपी पॉइंट पे APC average propensity to consume 1 होगा, ओके। जहां पर हमारा C इक्वल्स टू 1 होगा वहां पर एपीसी हमारा क्या आ जाएगा, इक्वल्स टू 1, जहां हमारा C इक्वल्स टू Y आएगा। क्लियर? नेक्स्ट, अगर हम लोग left side of break even point की बात करते हैं, जो कि हमारा ब्रेक इवन पॉइंट भी कहलाता है, राइट। अगर हम लोग लेफ्ट साइड की बात करते हैं, left side of the break even point BEP, तो कंजम्पशन यहाँ पर ऊपर है, आप देख सकते हैं बीईपी के लेफ्ट साइड कंजम्पशन ऊपर है और इनकम हमारी नीचे है, तो हमारा एपीसी क्या आ जाएगा, ग्रेटर देन 1। क्लियर? और इसके right side of BEP, right point of BEP हमारा APC is less than 1, क्योंकि कंजम्पशन हमारा नीचे आ गया। क्लियर चिल्ड्रन? यहाँ पर हमारा C is less than Y और यहाँ पर हमारा C is greater than Y, right? Clear? इसको और भी हम क्लियर करेंगे लीनियर कंजम्पशन फंक्शन में। एक यहाँ पर हमने टेबुलर एक्सप्लेनेशन दिया है एपीसी एंड एमपीसी का, ठीक है। ये आपको पता है, इसको हम लोग पहले ही देख चुके हैं, ठीक है, इसको हम लोग पहले से ही देख चुके हैं। ये शेड्यूल को जो कि प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम के फॉर्म में आ सकता है, ठीक है। अगर एपीसी हमारा कैसे कैलकुलेट होगा बेटा, C अपॉन वाई, राइट। तो consumption upon income equals to APC, average propensity to consume. कई बार आपके एग्जामिनेशन में कैलकुलेट करने के लिए या एक्सट्रैक्ट करने के लिए एपीसी आ सकता है, ठीक है, एपीसी या एमपीसी। और एमपीसी हमारा कैसे कैलकुलेट होता है, delta C upon delta Y, जो कि यहाँ पर उसके नेचर को भी यहाँ शो किया गया है, ठीक है। यहाँ आप देख सकते हो कि एक कांस्टेंट रेट से एपीसी चल रहा है, एमपीसी चल रहा है, ठीक है। यहाँ क्या है, delta C upon delta Y, delta is a small change, right children, it is a small change. अब इसमें आप देख रहे हो 0.5, 0.5 all over each and everywhere it is 0.5। 0.5 मतलब क्या हुआ इसका कि एक ये लीनियर कर्व के बारे में पॉइंट आउट कर रहा है, ठीक है। इसका स्लोप कैसा बेटा, एक कांस्टेंट है, एक लीनियरिटी शो कर रहा है, लीनियर कर्व है। आपको यहाँ बता दें, पॉइंट आउट करते हैं कि ये बेटा ये देखो, अगर ये कांस्टेंट कर्व है, कर्व तो हम कई तरह के हो सकते हैं, कर्व नेवर मीन्स कि आपका एक ये इस तरह से इस फॉर्म में होगा, कॉन्वेक्स या कॉन्केव ही आपका कर्व नहीं रहेगा, ठीक है ना। आपका ये लीनियर, ये अगर स्ट्रेट लाइन भी है तो इसको भी हम लोग कर्व के फॉर्म में कहेंगे, लेकिन ये हमारा लीनियर कर्व कहलाएगा, ठीक है। तो ये जो इसका स्लोप है वो हमारा किस, किसके फॉर्म में आ गया, लीनियर कर्व के फॉर्म में आ गया, कांस्टेंट चलेगा, ठीक है। इसकी आप देखो एपीसी इस फॉर्मेट में है। जो अभी हमने ब्रेक इवन पॉइंट की बात की, वहां पे हमारा इनकम और कंजम्पशन किस तरह से था बेटा, 1, है ना, एपीसी इक्वल्स टू 1। जब हमारा इनकम और कंजम्पशन बराबर रहेगा, इक्वल रहेगा एक के साथ, तो वो एपीसी वहां पर वन आएगा, ठीक है। अगर उससे पहले की बात अगर हम कह रहे हैं ब्रेक इवन पॉइंट के लेफ्ट साइड की बात जो हमने कही थी वो अप, अप, अपर हैंड की बात हमने कहा तो वो उसमें ग्रेटर देन रहेगा, ग्रेटर देन वन। अगर उससे हम डाउन आते हैं तो वो लेस देन वन आएगा। सो उसकी वैल्यूज हमारी इस तरह से इस फॉर्मेट पे आएगी, जो कि अभी यहाँ पर आप देख भी सकते हैं एपीसी के और एमपीसी के नेचर को यहाँ पर एक नोट के फॉर्म में हमने डाला है, ठीक है ना। MPC ranges between zero and one, ठीक है। एमपीसी के बारे में जो हम बात कर रहे हैं वो उसकी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक होगी, उसकी वैल्यू वेरी करेगी, जो कि over the period of time की बात हम लोगों ने कही थी ना, over the period of time में ये कैलकुलेट होता है और ये जो दो पॉइंट्स के बीच में इसका कैलकुलेशन आता है, ठीक है ना। जब हम ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जा रहे थे तो हमारा एमपीसी की वैल्यू आ रही थी। क्लियर चिल्ड्रन, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर एमपीसी की वैल्यू रेंजेस कहाँ से कहाँ तक आएगी, जीरो एंड वन के बीच में आएगी। Clear? Now if entire additional income is spent, that is delta C. Delta C मतलब इधर चेंज है ना, चेंज में क्या हो सकता है, या तो इंक्रीज हो सकता है या डिक्रीज हो सकता है। तो कंजम्पशन अगर या तो इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, means change, change equals to delta Y, income के बराबर हो, तो हमारा एमपीसी क्या होगा बेटा, वन। क्लियर? और अगर जो है, है ना, MPC one, if entire additional income is saved then change in C equals to zero. पूरा अगर इनकम हमारी सेव हो गई तो वो क्या हो जाएगा बेटा, डेल्टा सी हमारा जीरो के फॉर्म में आ जाएगा, यानी इनकम हमारी कुछ चेंज नहीं हुई, हेंस एमपीसी भी हमारी जीरो आ जाएगी, ठीक है ना। जो कि यहाँ पर हमने दिखाया, तो एक्सट्रीम वैल्यूज की बात हमने यहाँ पर की। वन कब आएगा एमपीसी, जब हमारा एडिशनल एंटायर इनकम स्पेंड हो जाएगी, ठीक है ना, कंज्यूम स्पेंड हो जाएगी एडिशनल इनकम के बराबर, जितना इनकम बढ़ी उतना ही इनकम कंज्यूम हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर और जीरो कब होगी, जब हमारी एडिशनल एंटायर इनकम सेव हो जाएगी, ठीक है ना। जो भी हमने एंटायर एडिशनल इनकम थी वो हमने सेव कर ली, तो फिर डेल्टा सी हमारी क्या आ गई, जीरो आ गई, hence MPC equals to zero. Clear? Now MPC of developing countries is more than MPC of developed countries. ऐसा क्यों होता है? Developing countries like India, like Pakistan, ये सारी कंट्रीज की एमपीसी हमारी ज़्यादा होगी क्योंकि यहाँ कंजम्पशन ज़्यादा होता है, है ना। तो अभी हमने आपको बताया था कि जहाँ पर भी कंजम्पशन ज़्यादा होगा वहाँ की एमपीसी क्या हो जाएगी बेटा, ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है ना। तो हमारे यहाँ पर इन कंट्रीज में कंजम्पशन पैटर्न बहुत ज़्यादा है, इसलिए यहाँ की एमपीसी हमारी हमेशा ज़्यादा दिखाई देगी, ठीक है ना। So that is why developing country have more MPC than the developed countries. Clear? APC falls with increase in income, right? As you can see over here, MPC, sorry APC falls, APC आप देख सकते हो कि कंटिन्यूअसली ये फॉल हो रही है जैसे जैसे हमारी इनकम इंक्रीज हो रही है। 0, 50, 100, 200 ये इंक्रीज दिखा रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ infinite, then 1.5, 1, 0.75, continuously it is keep on declining, right? APC can never be zero as consumption is never zero. हमारा कंजम्पशन कभी भी ज़ीरो नहीं हो सकता, हम इसलिए एपीसी हमेशा ये कभी भी ज़ीरो नहीं होगी। क्लियर? क्योंकि एपीसी आप जानते हो वो क्या है, C अपॉन वाई। तो जब हमारा C कभी ज़ीरो नहीं होगा तो फिर हमारा एपीसी भी कभी ज़ीरो नहीं हो सकता, ठीक है। अब यहाँ पर आपको कुछ कुछ चीज़ें और बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से समझ में आ जाएगी। और बेटा एक चीज़ और कि ये लीनियर कंजम्पशन फंक्शन बहुत ध्यान से आप देखना है ना, जो कि आप देखोगे कि एग्जामिनेशन में इस पर एक एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, ठीक है ना। हर बार एक ना एक क्वेश्चन इस पे या तो एक्सप्लेनेशन पर आ जाता है या न्यूमेरिकल के फॉर्म में आ जाता है। तो इसको ज़रा ध्यान से आप देखना कि ये कैसे हमारा linear consumption function diagrammatically show होता है, ठीक है। लीनियर कंजम्पशन फंक्शन का ये इक्वेशन, ठीक है, C यानी total consumption equals to C bar plus B Y, right. अब ये C बार क्या है, ये ऑटोनोमस कंजम्पशन है, ठीक। और B क्या है, B हमारा MPC है। और Y किसके रेस्पेक्ट में है बेटा, Y हमारा इस इनकम के रेस्पेक्ट में है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग डिवाइड करते हैं इस पूरे टोटल फॉर्मेट को, तो हम हमारे पास जो है दो डिफरेंट डिविजन्स आ रहे हैं, ठीक है ना। एक तो जब इनकम हमारी ज़ीरो है, इस लेवल पर अगर हम लोग देखते हैं तो हमारा इनकम क्या है बेटा, यहाँ पे इसमें इनकम जब ज़ीरो आई, ठीक है। और दूसरा जब इनकम हमारी कुछ वेरी कर रही है, इनकम हमारी क्या कर रही है, वेरी कर रही है, ठीक है, तब हमारा ये, इसका मतलब क्या हुआ, ये कॉम्बिनेशन टोटल कंजम्पशन का जो कॉम्बिनेशन है वो दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ और वो दोनों पार्ट्स को लेकर के टोटल कंजम्पशन कंप्लीट हुआ, ठीक है। तो इसको हम लोग ज़रा डायग्राम के फॉर्म में देखते हैं। यहाँ पे आपके लिए हमने ये डायग्राम यहाँ दिखाई दे रहा होगा, ड्रॉ किया है। कंजम्पशन वाई एक्सिस पे हम लोग इसको प्लॉट कर सकते हैं और डिस्पोजेबल इनकम या इनकम आप यहाँ एक्स एक्सिस पे देख रहे हैं, देख, देख सकते हैं। कंजम्पशन कर्व बेटा हमेशा हमारा लीनियर कंजम्पशन कर्व, लीनियर आपको मैंने बताया था ना कि जो स्ट्रेट लाइन है उसको हम लोग लीनियर कंजम्पशन बोलते हैं। तो ये स्ट्रेट लाइन सी आप देख सकते हो, ये ज़ीरो से थोड़ा ऊपर से ड्रॉ होती है, ठीक है ना। और ये इसका डायरेक्ट रिलेशन है किसके साथ, कंजम्पशन और इनकम के साथ। इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे हमारा कंजम्पशन बढ़ेगा वैसे वैसे हम इनकम बढ़ेगी, वैसे वैसे हमारा कंजम्पशन बढ़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये सी बार, इसका मतलब क्या है, ये जीरो लेवल ऑफ इनकम पे भी हम लोग कुछ ना कुछ कंज्यूम करते हैं, है ना। इस मतलब हम बिना कंजम्पशन के बिल्कुल नहीं रह सकते, हमको कुछ ना कुछ कंज्यूम करना है, चाहे हमारी अर्निंग हो चाहे नहीं हो, है ना। अगर हमारे पास अर्निंग नहीं है तो हम किसी से ले करके या हमारी जो पास्ट सेविंग्स है उसके थ्रू हम जो है कंजम्पशन करेंगे, ठीक है। लेकिन हमारा कंजम्पशन बेटा कभी भी बंद नहीं होगा। इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हो कि जीरो लेवल ऑफ इनकम पर भी कंजम्पशन यहाँ दिखाई दे रहा है, तो जिसको हमने डिनोट किया सी बार से, ठीक है। आपके जो है सिलेबस में भी सी बार से ही ये जनरली डिनोटेड होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं जीरो लेवल ऑफ इनकम में autonomous consumption. Clear, autonomous consumption, clear. अब आता है तुम आपका नेक्स्ट, जैसे जैसे हमारी डिस्पोजेबल इनकम इनकम जैसे जैसे बढ़ती जाती है वैसे वैसे ये इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो ये किसके रेस्पेक्ट में इंक्रीज हो रहा है बेटा, ये जो स्लोप है, है ना, ये हमारा जैसे जैसे इनकम बढ़ी वैसे वैसे हमारा ये बढ़ा। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये स्लोप हमारा क्या था बच्चों, ये था हमारा एमपीसी, एमपीसी था ना, क्योंकि हमने इसको क्या कहा था, हमने बोला था अगर हम एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की तरफ जाते हैं तो हमारा ये स्लोप जो है एमपीसी कहलाएगा। क्यों? क्योंकि हमारा ये डेल्टा वाई और डेल्टा सी के रेशियो को प्लॉट करता है। तो यहाँ पर जो ये बी आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है ना, ये बी जो दिखाई दे रहा है वो हमारा क्या है, वो एमपीसी है, right. It is also a MPC और इसको हम लोग जो है डिनोट करते हैं बी से। आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है, बी और with respect of Y, Y के रेस्पेक्ट में, हमारी इनकम के रेस्पेक्ट में हमारा स्लोप कंजम्पशन का फॉलो हो रहा है। क्लियर? तो इसलिए ये हमारा इस तरह का लीनियर कंजम्पशन फंक्शन का इक्वेशन तैयार होता है। क्लियर चिल्ड्रन? राइट? तो अब हम लोग यहाँ पर, आप यहाँ पर भी देख सकते हो बेटा कि ये एक जो ये स्लोप है उसको हमने यहाँ से प्लॉटिंग की है। देखो ए, ए मतलब हमारा ये, ठीक है ना, सी बार को इन्होंने ए के फॉर्म में भी लिया है, प्लस एमपीसी मतलब बी, ये सी बार इंटू वाई, वाई के रेस्पेक्ट में ये आगे बढ़ रहा है। तो ये हमारा टोटल कंजम्पशन आपको इक्वेशन दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग कंजम्पशन फंक्शन, राइट। ये तो आपका लीनियर कंजम्पशन आ गया, क्लियर चिल्ड्रन। अब आता है कंजम्पशन फंक्शन, जो कि लीनियर कंजम्पशन से ही यहाँ पर कंजम्पशन फंक्शन तक हम लोग स्विच ओवर होंगे, ठीक है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आ गया हमारा, जैसा हमने बोला था वाई, वाई हमारा क्या है, 45 डिग्री लाइन मतलब इनकम को डिनोट करती है, ठीक है। ये 45 डिग्री लाइन किस तरह से डिनोट करती है वो आगे है, तो या आगे के इसी वीडियो में आप देख सकते हैं एएस जब हम लोग यहाँ डील करेंगे, हैंडल करेंगे। यहाँ वाई जो है 45 डिग्री लाइन मतलब इनकम, इनकम का रिलेशन आप देख सकते हो इसके साथ, सी के साथ। ओके बेटा, इनकम का रिलेशन सी के साथ आप यहाँ देखो, यहाँ कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, यहाँ नेशनल डिस्पोजेबल है, ये कंजम्पशन फंक्शन है, ठीक है। कंजम्पशन फंक्शन मतलब ये, अगर आप देख सक देख रहे हैं तो ये हमारा क्या आ गया बेटा, जो कि अभी हमने पिछले डायग्राम में दिखाया था C इक्वल्स टू वाई, जिसको हम लोग ब्रेक इवन पॉइंट कहेंगे। ब्रेक इवन पॉइंट मतलब जितना हमने कंज्यूम किया, उत, जितना अर्न किया उतना हमने कंज्यूम किया, ठीक है ना। तो जितना हमारे पास इनकम आई उतना हमने स्पेंड कर दिया, वो हमारा क्या आ गया, BEP, right, BEP, break even point.
क्लियर? इसका मतलब हमने कोई सेविंग नहीं की, ठीक है। अगर इस डायग्राम को आप देख सक-, देख रहे हैं तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कंजम्पशन फंक्शन ये जो है हमारा, ये देखिए जीरो लेवल ऑफ इनकम पे हमने जीरो टू सी एक ऐसा पॉइंट है जो कि विदाउट इनकम हमने यहाँ पर स्पेंड किया, ठीक है ना। अब यहाँ सी हमारा क्या आ गया, लेफ्ट साइड, अगर आप बीपी के लेफ्ट साइड आप देख रहे हैं तो C is greater than Y। इसका मतलब क्या हुआ कि हमने कहीं ना कहीं से किसी ना किसी से ले करके और एक्सपेंडिचर किया अपने कंजम्पशन के लिए, क्योंकि हम जानते हैं कंजम्पशन हमारा कभी भी रुकता नहीं है। लेकिन जैसे जैसे हमारी इनकम बढ़ने लगी तो हमारा ये जो ट्रायंगल है ये थोड़ा सा छोटा होता गया, है ना। ये देखो आप, ये थोड़ा सा छोटा होता गया। क्यों? क्योंकि अब हम लोग जो है पास्ट सेविंग्स को एक्सप्लॉइट करना हमने कम किया और हमने जो है इनकम थोड़ा सा अर्न शुरू किया, तो उससे हमने अपने पास्ट जो भी डेट्स थे उसको कवर करने की कोशिश की। तो अब आप देखो यहाँ पर आ गया हमारा डिससेविंग, राइट। ये पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, डिससेविंग, राइट। जब हमारा C is greater than Y आएगा तो ये इसको हम लोग डिससेविंग के फॉर्म में भी जानेंगे, या फिर हम लोग बोल सकते हैं इसको क्या, negative saving, negative savings, right. ये तो हमारा ब्रेक इवन पॉइंट है ही है। और जब हमारा C is less than Y, देखो C is less than Y, ये बेटा हम लोग मेजर कैसे करेंगे इसको कि ये लेस है या फिर ये इसकी हाइट है, आप देख सकते हो ये है हाइट, ठीक है ना। आप देखो ये कर्व यहाँ से यहाँ तक आया, मान लीजिए इसको हमने M डाला पॉइंट, ये हमारा N है और ये हमारा P है, ठीक है। तो M और N हमारा कंजम्पशन है और N और P हमारा इन जो है ये गैप है। तो M और P हमारा इनकम आया ये इस हाइट से, क्योंकि यही हमारी हाइट है, और यहाँ से M और N हमारा कंजम्पशन आया। तो ये जो गैप हुआ, राइट, ये गैप हमारा किस चीज़ का आया, कंजम्पशन और इनकम के बीच का गैप आया, ठीक है ना। तो C हमारा कम है, less than Y, it means हमने कंजम्पशन कम किया जितना हमने अर्निंग की। इसका मतलब हमने क्या किया बेटा? सेव किया, है ना। मनी को हमने क्या किया बेटा? सेव किया, क्योंकि आप जानते हो इनकम हमारी या तो कंज्यूम होती है या फिर सेव होती है। तो जब अगर हमने कंज्यूम नहीं किया तो हमने सेव किया, है ना। जो कंजम्पशन से बचा इनकम वो हमने सेव कर दिया। तो ये इस तरह से हमारा ये लीनियर कंजम्पशन फंक्शन का डायग्राम इससे हाँ आप जो है देख सकते हैं, ठीक है ना। आया अब इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर, क्योंकि ये एक नेक्स्ट पार्ट है हमारा एडी के कंपोनेंट का, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, सी और आई, है ना। अभी तक हमने क्या एक्सप्लेन किया बेटा? सी को, कंजम्पशन डिमांड को हमने एक्सप्लेन किया। अब हमारा किस किसको लेंगे हम, किस एक्सपेंडिचर को लेंगे? इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर को या फिर इन्वेस्टमेंट डिमांड को, ठीक है। तो ये इन्वेस्टमेंट डिमांड, क्योंकि इकोनॉमी में Aggregate Demand आपको बताया था हमने कि वो एंटायर इकोनॉमी की डिमांड होती है, है ना। तो कुछ तो कंजम्पशन के लिए होती है और कुछ इन्वेस्टमेंट के लिए होती है। अगर हम लोग जो है एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन करते हैं तो या तो लोग कंजम्पशन के लिए या फिर इन्वेस्टमेंट के लिए डिमांड करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर कंजम्पशन को हमने हैंडल किया। अब इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर के बारे में हम लोग देखते हैं। इन्वेस्टमेंट डिमांड दो चीजों से गाइडेड होता है बेटा, ठीक है ना, रेट ऑफ इंटरेस्ट और marginal efficiency of capital, right. तो रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब कि क्या है रेट ऑफ इंटरेस्ट, उसके अकॉर्डिंग जो कि हमारा इन्वेस्टमेंट उसके साथ रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ क्या होता है, इनवर्स रिलेशनशिप के साथ चलता है, ठीक है ना। और मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल मतलब कि हमने अगर कोई भी मशीनरी ली है तो उसका लाइफ क्या है, उसकी एफिशिएंसी क्या है, उसके थ्रू हम लोग जो है इन्वेस्टमेंट को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है ना। तो पॉइंट ये है कि आपके सिलेबस में हमारे पास क्या है, ये ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट है और इसको हम लोग जो है दो टाइप्स में डिवाइड करते हैं एक्चुअली इन्वेस्टमेंट को, induced investment and autonomous investment, ठीक है ना। तो इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट क्या होता है, ठीक है, इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट क्या होता है? इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट एक प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स के इन्वेस्टमेंट होते हैं जो कि हमेशा इनकम से डायरेक्ट रिलेशन के साथ रहते हैं, है ना। इनकम के साथ इनका रिलेशन क्या रहता है बेटा, एकदम डायरेक्ट, ठीक है। ये है अगर मान लो इन्वेस्टमेंट, ये इनकम है, तो इसका इन्वेस्टमेंट के साथ एकदम डायरेक्ट रिलेशन रहता है, ठीक है। जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे इन्वेस्टमेंट भी बढ़ेगा, क्योंकि ये प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स हैं और प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स एकदम प्रॉफिट को बांध के रखने वाले लोग हैं, है ना, प्रॉफिट मोटिव से गाइडेड होते हैं। तो जैसे जैसे उनकी इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे उनका इन्वेस्टमेंट पर्पस भी बढ़ेगा। लेकिन जब हम ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करेंगे तो ये इनकम से देखिए आप इंडिपेंडेंट होते हैं, इनकम से इनका कोई लेना देना नहीं होता है। इसका मतलब क्या, ये एक्चुअल में ये गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट करती है, जो कि उस, उनको पता होता है कि हमारी इकोनॉमी में किस फैक्टर को, किस इकोनॉमी को, किस सेक्टर को हमको ऊपर उठाना है, राइट। उसके अकॉर्डिंग ये जो है इन्वेस्टमेंट एक फिक्स होता है, इतना एजुकेशन में देना, इतना हेल्थ में देना, इतना वेलफेयर प्रोग्राम्स में देना, इतना हमको यहाँ हर एक डिविजन्स में इस तरह से करके वो एक अपने इनकम का एक डिवीजन लेती है कि और टारगेटेड इन्वेस्टमेंट करती है कि इतना हमको इस लेवल पर इन्वेस्टमेंट करना है। लेकिन वो ये नहीं सोचती बेटा कि ये प्रॉफिट उससे कितना आएगा, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, autonomous investment, right, autonomous investment. इसका मतलब ये ऑटोनोमस दो बार आया बेटा, अगर आप देखोगे तो ये वर्ड दो बार आया। ऑटोनोमस कंजम्पशन भी आपने सुना, ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट भी आपने सुना, है ना। तो ऑटोनोमस इनकम जो है, एक्चुअल ऑटोनोमस कंजम्पशन क्या था, जीरो लेवल ऑफ इनकम पे जो कंजम्पशन होता है, है ना, वो ऑटोनोमस इन कंजम्पशन कहलाया। लेकिन अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो वो भी हमारी क्या आती है बेटा, वो भी जीरो लेवल ऑफ इनकम पे ही जो इन्वेस्टमेंट की जाएगी वही हमारी ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट कहलाएगी। मतलब इस गवर्नमेंट को हमारे इनकम बढ़ी या प्रॉफिट मार्जिन बढ़ा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो एक ले-, अपने लेवल पर जो उन्होंने डिसाइड किया है उतना उनको इन्वेस्टमेंट करनी है, ठीक है। तो इस तरह से ये जब ग्राफ अगर हम लोग देख रहे हैं तो वो इनकम देखो आप, इनकम से इंडिपेंडेंट होकर के एकदम हॉरिजॉन्टली ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस ये चल रहा है। क्लियर चिल्ड्रन, यहाँ आप देख सकते हो कि ये एकदम हॉरिजॉन्टली एक्स एक्सिस से क्लियर चल रहा है, ठीक है। तो अब आपने देखा बच्चों कि ये हमारा जो Aggregate Demand, जो कि अब हम लोग बैक आते हैं Aggregate Demand पे। हमने सी पढ़ा, हमने आई पढ़ा, तो एडी को हम लोग किस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे डायग्रामेटिकली, ठीक है। तो डायग्रामेटिकली हम लोग जो है एडी को आप देख सकते हो बेटा, इस तरह से हम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं। यहाँ आपने देखा ये इन्वेस्टमेंट है, यहाँ से कंजम्पशन स्टार्ट है और यहाँ से एडी, ठीक है ना। इसका मतलब आप क्या देख रहे हो कि हमारा एडी क्या हुआ बेटा, AD is a sum of C plus I. दिखा, AD is a sum of C plus I। इसका मतलब ये आई हो गया, ये इनकम आपने यहाँ पर इनकम जो हमारी शो हो रही थी, इनकम है इस, इस एक्स एक्सिस पर। यहाँ पर हमने जो भी कंपोनेंट्स हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे दैट इज कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट, राइट। अगर हम लोग इसको कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं तो हम लोग एडी से इसको डिनोट कर सकते हैं कंसोलिडेटेड फॉर्म में। क्लियर? अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमारा सी, देखें सी आ गया, ठीक है। जीरो लेवल ऑफ इनकम में सी यहाँ से आया, ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट यहाँ से आया क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है। तो जितना हमारा इन लोगों के बीच का प्रोपोर्शन है बच्चों, आप देखो जितना ये पैरेलल प्रोपोर्शन है उतना ही पैरेलल प्रोपोर्शन हम यहाँ से ऊपर उठा करके और फिर हम लोग यहाँ पर एडी को ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। एडी को यहाँ पर हमने ड्रॉ किया, देखिए एडी। तो ये जो आपको नजर, नजर आ रहा होगा, ये जो पैरेलल गैप है, है ना, ये पैरेलल गैप सेम एडी और सी के बीच का जो गैप है वो सेम है जो कि हमारे आई जीरो का गैप है। क्लियर चिल्ड्रन? तो इस तरह से आपने यहाँ पर भी ये गैप आप दिखाई दे रहा होगा आपको, ये हमारे जो है टू सेक्टर इकोनॉमी मॉडल में हमने सी और आई के साथ हमने एडी को इस तरह से डायग्रामेटिकली हम इसको रिप्रेजेंट कर देंगे। तो ये हुआ हमारा Aggregate Demand, जिसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा बेटा, हम लोगों ने पढ़ा जो है कंजम्पशन डिमांड, हम लोगों ने बढ़ा, पढ़ा कंजम्पशन डिमांड में कंजम्पशन का function plus propensity to consume. Propensity to consume में हमने average propensity, marginal propensity to consume, ये दो प्रोपेंसिटीज हमने पढ़ी। और फिर हम लोगों ने लीनियर कंजम्पशन फंक्शन को इसमें कवर किया, प्लस यहाँ पर इन्वेस्टमेंट में हम लोग इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट और ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट को हमने यहाँ पर, अ, दे, देखा और उसको जब दोनों को हमने कंसोलिडेट किया तो हमारा Aggregate Demand कंप्लीट हुआ। अब चलते हैं हम लोग सेविंग्स फंक्शन पर, ठीक है ना। सेविंग्स फंक्शन क्या होता है? चूंकि ये सेविंग्स, सेविंग्स फंक्शन हमारा कंजम्पशन फंक्शन का ही एक पार्ट है बेटा, है ना, कंजम्पशन फंक्शन का ही पार्ट है, क्योंकि आपको हमने बताया था कि इनकम जो कि अगर जो इनकम हमारी कंज्यूम नहीं हुई वो सेव हो जाती है, है ना। जो इनकम हमारी कंज्यूम नहीं हुई वो क्या हो गई बेटा, सेव हो गई। तो इनकम हमारी क्या है, कंजम्पशन और सेविंग्स को मिला करके बनती है। क्लियर? तो एक पार्ट तो हमने कंजम्पशन का लिया और दूसरा पार्ट हमारा सेविंग्स का आ जाएगा, ठीक है। और उसमें भी जिस तरह से हमने देखा था linear saving function, linear consumption function हमने देखा था ना, उसी तरह से हमारा लीनियर सेविंग फंक्शन भी डिराइव हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर कंजम्पशन फंक्शन से ये सेविंग फंक्शन का डिराइवेशन हुआ है, S equals to Y minus C, है ना। अब ये Y equals to C plus S था, तो S क्या हो जाएगा बेटा, Y minus C, है ना, या फिर और C S equals to Y minus C bar plus B Y. अब ये क्यों हुआ Y, ये C bar plus B Y, क्योंकि इसकी जगह पर हम ये पॉइंट रख सकते हैं, पुट कर सकते हैं इसकी वैल्यू को। आप देख सकते हैं C की जगह पर हमने क्या लिखा, C bar plus B Y, जो कि एक लीनियर कंजम्पशन फंक्शन था, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया इसकी वैल्यूज को, और जब हमने इसको निकाला तो वो linear consumption function, linear saving function को हमने लीनियर कंजम्पशन फंक्शन से डिराइव करके और फाइनली इस पार्ट में हम आ गए, ठीक है ना। S equals to minus C bar plus one minus B Y, clear. अब ये आप देख, देख रहे हैं कि ये किस तरह से हुआ, ठीक है। ये आप देखो, ये डायग्राम आपने देखा था बेटा, यहाँ पर हमने आपको बताया था कि ये सी बार यानी जब इनकम हमारी ज़ीरो रहती है, है ना, इनकम हमारी ज़ीरो रहती है और एक बार इनकम हमारी वेरी करती है तब हम लोग लीनियर कंजम्पशन फंक्शन को एक इक्वेशन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि हमारा इस तरह का फंक्शन था, जो कि हमारा यहाँ सी बार के फॉर्म में हमने लिया था। ठीक है, अब अगर हम लोग इसको नीचे कर देते हैं, ठीक है, ये ज़ीरो, ये हमारा आ गया नेगेटिव। ठीक है, यहाँ से अगर हमने एक और सेविंग फंक्शन लिया जो कि आपको बाइफर्केट करने के लिए यहाँ पे हम देखते हैं, तो ये सेम इक्वल रेशियो में अगर हमने यहाँ से एस यानी सेविंग्स कर्व ड्रॉ किया तो आप देखो यहाँ जितना हमने यहाँ सी बार लिया उतना हमारा यहाँ पर वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, माइनस सी बार। क्लियर, यहाँ पर वैल्यू हमने क्या ले लिया, माइनस सी बार, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो माइनस सी बार, यहाँ पर आप देख रहे हैं माइनस सी बार, अब plus one minus B Y. ठीक है, वन माइनस बी वाई का एक्चुअल में फॉर्मेट यहाँ पर क्यों आया, ठीक है, वो एक्चुअल में जब हम लोग देखते हैं तो हमारे पास एक एम पी एस और एम पी सी है ना, आप यहाँ देखो एम पी सी और एम पी एस या ए पी सी और ए पी एस की वैल्यू हमेशा वन के बराबर होती है। क्लियर, हमारी M P C plus M P S और A P C plus A P S की वैल्यूज हमेशा वन के बराबर आती है। तो हमने यहाँ पर बच्चों क्या किया था, इसकी वैल्यू को हमने क्या कर लिया था, यहाँ जो है आप देख सकते हैं M P C, M P C plus M P S equals to one था, तो इसको हमने कंजम्पशन कर्व में बी कंसीडर किया था, याद होगा आपको। ठीक है, तो इस वजह से अगर हमने एमपीएस के स्लोप को अगर हम लोगों को ढूंढना है तो हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, one minus B. Is that clear? जो कि आपको यहाँ दिखाई दे रही होगी one minus B Y. Clear? देखिए अगर एमपीएस का स्लोप होगा तो वो क्या हो जाएगा, वन माइनस बी वाई के शेप में आ जाएगा। ठीक है, जबकि इसका बी वाई के शेप में आ रहा था। क्लियर? ये टोटल कंजम्पशन में बी वाई के फॉर्म में है, जैसे जैसे इनकम वेरी कर रही है वैसे वैसे उसका स्लोप वेरी करेगा। और अगर हम लोगों ने एस को लिया तो एस हमारा क्या आ जाएगा बेटा, एस हमारा आ जाएगा S equals to minus C bar plus one minus B Y. Clear?
Is that clear? वही यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ओके चिल्ड्रन, सो इससे रिलेटेड हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि किस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं। इस पर अगर बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं आपके पास तो so find the savings if autonomous consumption is rupees sixty, MPC is zero point five and, uh, rupees five thousand level of income, right? तो हम लोगों को क्या फाइंड आउट करना है? सेविंग्स। ओके, हमारे पास ये इक्वेशन अवेलेबल है, ठीक है, C bar minus C bar plus one minus B Y. Okay, minus C bar is given, आप देख सकते हैं यहाँ पर as autonomous consumption is given as sixty, it is autonomous consumption. आप देखो यहाँ ऑटोनोमस कंजम्पशन है, तो जो ऑटोनोमस कंजम्पशन यहाँ पर है उसी का हम लोगों का माइनस सी बार यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा सेविंग्स कर्व पर। तो ये आ गया हमारा minus consumption is also sixty. Okay, then as क्योंकि हमने यहाँ पर कहाँ से लिया था ये जीरो लेवल ऑफ इनकम में, हमने पास सेविंग से लिया था, तो यहाँ पर हमने कितना लिया, sixty. Okay, MPC is zero point five, MPC is a curve, okay, slope of C. So अगर हम लोगों का एमपीएस स्लोप हुआ तो क्या हो जाएगा बेटा, वन माइनस बी, राइट। तो एमपीएस हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, one minus B, that is MPS. So one minus zero point five is again zero point five. Okay fine, और y is given, यहाँ पर हम वैल्यूज को पुट करते हैं, minus C bar is minus sixty plus one minus B is zero point five into five thousand, five thousand. इसको हम सॉल्व करेंगे तो minus sixty plus twenty five hundred equals to आ जाएगा हमारे पास two four four zero, right. इसमें से अगर हम माइनस करते हैं तो ये टू फोर फोर ज़ीरो ये हमारा सेविंग्स आ जाएगा। तो इस तरह से हम लोग सेविंग्स के फंक्शन के थ्रू, इक्वेशन के थ्रू हम लोग इसकी वैल्यू को निकाल सकते हैं। सेम वैल्यू अगर हम लोग कंजम्पशन के, अ, उसमें निकालना चाहते हैं तो उसको भी हम लोग इसी इक्वेशन के साथ निकाल सकते हैं, ठीक है। तो कंजम्पशन का इक्वेशन हमारे पास क्या था, हमारे पास कंजम्पशन का इक्वेशन था C equals to C bar plus B Y, right. हमारे पास B दिया हुआ है गिवन 0.8, ओके, इनकम दिया हुआ है, Y is income, right, income is given as 200 and C bar is given as 100। तो अब हमारे पास सारी वैल्यूज जब दी हुई हैं तो वैल्यूज को खाली पुट ही करना है यहाँ पर। 100 plus 0.8 into 200, then C equals to 100 plus 160, okay, then its value will be 260। ये हमारा क्या इस इक्वेशन के थ्रू हम इसकी वैल्यू को निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से बेटा अगर आपको जो है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आता है, जो कि इसका एक्सटेंशन आपको बाद में भी इस यूज़ करने को इसकी ज़रूरत पड़ेगी, तो अगर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो आपको बिल्कुल भी नर्वस नहीं होना है और इसी के वैल्यूज़ को हम लोग जो है ध्यान में रखते हुए, इसी कंसेप्ट्स को ध्यान में रखते हुए हम लोग इस तरह से क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं सेविंग फंक्शन, ठीक है ना। हम लोग चूंकि सेविंग्स कर रहे थे तो सेविंग में हमने लीनियर सेविंग फंक्शन अभी देखा था। आपको पता ही है saving have the functional relationship with income, ठीक है। क्योंकि और एक चीज और आपको मैंने बताया था, y equals to C plus S, मतलब जो इनकम हमारी कंज्यूम नहीं होती है वो सेव हो जाती है, right. So income less consumption, okay fine. यहाँ पर आप देखिए ये कंजम्पशन फंक्शन कर्व दिया हुआ है, saving have the functional relationship with income. इसका पॉजिटिव स्लोप आपको दिखाई दे रहा होगा बेटा, ठीक है ना, पॉजिटिव स्लोप। यहाँ पर आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा कि ये सेविंग्स हमारी नीचे हैं, जो कि पिछले हमने जो है डायग्राम में देखा था कि यहाँ पर सेविंग्स हमारी क्यों नीचे थी, क्योंकि हमने पास्ट सेविंग्स को यूज किया था। सेम एप्लीकेशन यहाँ पर भी हमारे पास आया है कि हमने चूंकि यहाँ पर कुछ हमने कंज्यूम किया होगा, इस वजह से हमारा सेविंग फंक्शन में सेविंग्स ज़ीरो से नीचे है, यानी ज़ीरो लेवल ऑफ इनकम। यही हमारी क्या आ गई बेटा, यहाँ पर ऐसा से ऐसा जो सेविंग्स है जो कि हमने कहीं ना कहीं ज़ीरो लेवल ऑफ इनकम में कंज्यूम की और इस सेविंग को हमने उस कंजम्पशन पर्पस के लिए देना शुरू किया, राइट। अब ये आता है आपका जैसे जैसे इनकम बढ़ती गई वैसे वैसे हमारा सेविंग्स ट्रायंगल आप देखो छोटा होता गया, ठीक है। यहाँ पर ब्रेक इवन पॉइंट आया। ब्रेक इवन पॉइंट मतलब जहाँ सेविंग्स जीरो हो। एक और ब्रेक इवन पॉइंट की बात हम लोगों ने की थी कंजम्पशन कर्व पे किया था ना, जहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कंजम्पशन कर्व यहाँ पर है। देखिए यहाँ पर जब सी हमारा या कंजम्पशन हमारा Y के बराबर आ जाता है, इसका मतलब जितना हमने इनकम अर्न किया अगर उतना हमने इनकम कंज्यूम कर ली तो वो हमारी क्या आ गई, ब्रेक इवन पॉइंट, राइट। ये लीनियर सेविंग कर्व आपको दिखाई दे रहा होगा जो स्ट्रेट जा रहा है, ठीक है। और जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे सेविंग्स भी हमारी इंक्रीज होती है। इसका मतलब सेविंग्स का इनकम के साथ कैसा फंक्शनल रिलेशनशिप है, डायरेक्ट। क्लियर चिल्ड्रन? ये हमारा आप देखिए ये डायरेक्ट रिलेशन है, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा बेटा, यहाँ देखिए, ये अगर हम लोग इस स्लोप की बात करते हैं तो ये स्लोप हमारा क्या आ गया, ये हमारा एमपीएस का स्लोप है। एमपीएस मतलब मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव। लेकिन अगर हमने कंजम्पशन कर्व की बात ली थी तो कंजम्पशन कर्व पर ये स्लोप क्या कहलाता था, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। ये हमारा मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव आ गया, ठीक है। और जिसको हम लोग किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं, delta S upon delta Y, जो कि हम लोगों ने बी के फॉर्म में लिया था M P S, so one minus B मतलब one minus M P S equals to M, M P C equals to M P S. Clear? देखिए यहाँ पर ये लीनियर कंजम्पशन कर्व, ठीक है। इसको अगर हम लोग डिराइव करना चाहते हैं, है ना, कई बार आपके एक्सप्लेनेशन में डिराइवेशन आता है, या तो सेविंग कर्व के साथ कंजम्पशन कर्व का डिराइवेशन आ जाएगा या फिर कंजम्पशन कर्व के साथ हमारा सेविंग्स को डिराइव करना होगा। तो उसमें हम लोग किस तरह से डिराइव कर सकते हैं बच्चों, यहाँ जरा देखिए, ये आपका आ गया, आप देख सकते हैं ये Y मीन्स इनकम को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, Y कर्व कंजम्पशन, जहां पर अगर ये लेफ्ट साइड है, ब्रेक इवन पॉइंट के लेफ्ट साइड है, इसका मतलब क्या हुआ, वो डिससेविंग है ना, ये डिससेविंग या फिर इसको हम लोग नेगेटिव सेविंग की बात भी कहते हैं, है ना, नेगेटिव सेविंग्स, सेविंग्स जो नेगेटिव है, क्लियर? ये हमारा यहाँ आप देखिए यही सेम, जब तक कि ये ब्रेक इवन पॉइंट नहीं आ जाता, ये कंजम्पशन कर्व ऊपर ही है, तो इसका तब तक हमारा सेविंग्स कर्व नेगेटिव साइड में बिलोंग कर रहा है। देखो यहाँ पर देखिए आप लोग, अब आता है बी और एन। बी और एन पॉइंट हमारा डिनोट करता है ब्रेक इवन पॉइंट को, बी एंड एन पॉइंट है ना, ये बी ई पी पॉइंट है। बी ई पी पॉइंट एक ऐसा पॉइंट है जब हमारा सेविंग्स जीरो होगी उसी वक्त हमारा कंजम्पशन इनकम के बराबर आएगा, ठीक है। फिर हमारी इनकम धीरे-धीरे अर्निंग बढ़ेगी और कंजम्पशन उससे कम होगी, तो हमने क्या किया, इसका मतलब इनकम हमने सेव करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा आ गया C is less than Y, तो यहाँ पर एस हमारा क्या हो गया, ग्रेटर हो गया, सेविंग्स हमारी इंक्रीज करनी शुरू हुई। तो इस तरह से हम लोग इसको इस तर-, जो है डिराइवेशन कर सकते हैं, चाहे हम कंजम्पशन कर्व से सेविंग कर्व्स को पॉइंट आउट कर सकते हैं, बना सकते हैं या डिराइव कर सकते हैं, या फिर अगर हमारे पास सेविंग कर्व है तो हम उससे कंजम्पशन कर्व को डिराइव कर सकते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस पर बन सकता है बेटा कि explain the derivation of saving और कंजम्पशन कर्व, जो कि दोनों में से एक दू-, दोनों एक दूसरे से डिराइव किए जा सकते हैं, ठीक है। होपफुली ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। जब हमारा मेन चीज़ हमको ध्यान में रखने वाली क्या बात है, हमको ध्यान में रखने वाली बात ये है कि सेविंग जहाँ ज़ीरो हुई वहीं पर हमारा इनकम और कंजम्पशन दोनों कट करेगा, ठीक है ना। यहाँ देखिए आप, ठीक है, क्लियर। अब हमने देखा था लीनियर कंजम्पशन फंक्शन, ठीक है, और कंजम्पशन लीनियर सेविंग फंक्शन, ठीक। अब आता है प्रोपेंसिटी टू सेव, ठीक है। तो प्रोपेंसिटी टू सेव क्या होता है बेटा, हमने आपको बताया था कि सेविंग्स हमारी प्रोपेंसिटी टू सेव पर भी डिपेंड करती है। किस पर, किस पर हमारी सेविंग्स एक तो किस पर डिपेंड करती है, इनकम पर, डिस्पोजेबल इनकम, या फिर प्रोपेंसिटी टू सेव, ठीक है। मतलब इंक्लाइनेशन या टेंडेंसी लोगों की कितनी है कि वो सेव करेंगे। तो अगर हम इस शेड्यूल के थ्रू जाएं तो एक श-, एक हम ना हमारा कॉलम डिराइव हो सकता है, ठीक है, जो कि कंजम्पशन कर्व से निकलेगा और वो प्रो-, जो है वो हमारा प्रोपेंसिटी टू सेव का शेड्यूल होगा अगर हम लोग इनकम के रिस्पेक्ट में उसको निकालते हैं, ठीक है ना। तो जो हमारी इनकम कंज्यूम नहीं हुई, वो सेव हो गई। इसका मतलब S equals to Y minus C, ठीक है, Y minus C। अब आप देख सकते हैं माइनस फिफ्टी आ जाएगा ये, ठीक है। देन ये हमारा आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव, ये ज़ीरो आ गया, ठीक है, ये आ गया फिफ्टी, अगेन ये हंड्रेड, ये आ गया वन फिफ्टी, ये है टू हंड्रेड, राइट। तो ये प्रोपेंसिटी टू सेव मतलब एक शेड्यूल कि क्या पैटर्न लोग सेविंग्स का इसमें निकालते हैं, किस तरह से लोगों की सेविंग हैबिट्स है अगर उनकी इनकम बढ़ेगी, उसी को हम लोग प्रोपेंसिटी टू सेव के फॉर्म में ले सकते हैं, ठीक है। अब इसको अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो प्रोपेंसिटी टू सेव जिस तरह से हमारा कंजम्पशन, प्रोपेंसिटी टू कंजम्पशन को हम लोगों ने टू डिविजन्स, टू टाइप्स में डिवाइड किया था, उसी तरह से हमारा प्रोपेंसिटी टू सेव भी दो टाइप्स के होते, टू टाइप्स के, that is what average propensity to save and marginal propensity to save, ठीक है। अगेन ये अगर एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेव की बात करते हैं तो हमारा total savings upon total income, it means S upon Y, जो कि एक पॉइंट पर डिनोट किया जाता है, ठीक है, जो कि हम लोगों ने इस शेड्यूल के फॉर्म में भी और डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन में भी अभी हम लोग देखेंगे, ठीक है। और ये मार्जिनल प्रोपेंसिटी क्या होता है बेटा, ये हमारा delta S upon delta Y, same as it is, जिस तरह से अगर आपने कंजम्पशन प्रोपेंसिटी को देखा उसी तरह से आप सेविंग्स के टाइप्स के प्रोपेंसिटीज को आप देख सकते हैं, जो कि डेल्टा एस और डेल्टा वाई के रेस्पेक्ट में आप देख सकते हैं, ठीक है ना। अब A P S S upon Y, तो एस देख सकते हैं आप यहाँ पर S is minus fifty upon zero infinity, then आप इसमें वेरियस वैल्यूज को आप दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है ना। एक ये, एक ये पर्टिकुलर पॉइंट पर आपका एपीएस कैलकुलेट होता है, लेकिन ये जो है दो पॉइंट्स के बीच में दैट दैट इज चेंज, है ना, चेंज को ये शो करता है, ठीक है ना। Change in S over change in Y, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जा करके किस तरह से ये चेंजेस दिखाई देंगे। अब जैसे अगर हम लोग इसको देखते हैं, ये 0.5, 0.5, 0.5, everywhere it is 0.5, it shows the linearity, है ना, लीनियर कर्व ये एमपीएस देखे, हाँ, दिखाई देगा हमको। इट मीन्स व्हाट, ये हमारा स्लोप जो सेविंग्स का स्लोप है वो कैसा स्लोप होगा बेटा, ये लीनियर स्लोप होगा, ठीक है। लीनियर स्लोप मतलब ये बेंड नहीं होगा, ये एकदम कांस्टेंट जाएगा। ओके चिल्ड्रन, सो हम लोग इसका एक डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन भी देख लेते हैं जल्दी से। Diagrammatic presentation of MPC, MPS and APS, ठीक है। तो हमने आपको बताया एपीएस क्या होता है, एक पॉइंट पर मेजरमेंट होता है। लाइक like, अगर हमने पॉइंट डी पर मेजर किया, ओनली पॉइंट डी, ठीक है, इस पॉइंट पर लिया तो हमारा एपीएस हम लोग मेजर कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग एस अपॉन वाई को की मेजरमेंट कर रहे हैं, सेविंग्स अपॉन इनकम, राइट। तो यहाँ पर सेविंग्स हमारी कितनी है, सेविंग्स हमारी हंड्रेड है, ठीक है। ये हमारी सेविंग्स कितनी है बेटा, यहाँ पर इस पॉइंट पर हंड्रेड है, और इनकम कितनी है, थ्री हंड्रेड, राइट। तो अब हम लोगों का अगर इस तरह से देखेंगे तो ये जो प्रोपोर्शन है हमारा, वो हमारा क्या आ जाएगा, ये प्रोपोर्शन हमारा ए पी एस का प्रोपोर्शन आ जाएगा, ठीक है। तो 0.3 हमारी क्या आ जाएगी, ए पी एस इस पॉइंट पर। लेकिन अगर हम लोग जो है एम पी एस की बात करते हैं तो एम पी एस हमारा delta S upon delta Y का मेजरमेंट है। अगर हम सी और डी के सी पॉइंट से डी पॉइंट तक जाना चाहते हैं तो हमारा एम पी एस हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। आप देखिए सी से डी का मेजरमेंट हमारा एमपीएस कैलकुलेशन आएगा, ठीक है ना। जैसे ये एक ड्यूरेशन, ए, ये एक ड्यूरेशन हमारा यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है ना, सी और डी के बीच में। So delta S upon delta Y, ठीक है, इसका कैलकुलेशन फॉर्मूला क्या है, delta S upon delta Y. तो डेल्टा एस सी और डी के बीच में जो डिफरेंस है एस का वो कितना हो गया, यहाँ पर 50 आ गया। तो ये 50 का डिफरेंस देखिए यहाँ पर 0 टू 100 है, तो अगर ये डिवाइड हम लोग करते हैं इक्वल डिवीजन में तो ये 50 आ गया। तो 50 अपॉन यहाँ से 200 और 300 के बीच का हमारा गैप क्या आ गया, change of income that is 100। So ये कितना आ गया बेटा, ये 0.5। सो इस तरह से हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं एपीएस और एमपीएस।
ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बेटा इसमें अब जो कि हम लोगों को जानना चाहिए एपीएस और एमपीएस के बारे में, ठीक है ना। तो APS can be zero but can never be one, ठीक है। ये जीरो तो हो सकता है लेकिन वन नहीं। वन एक्चुअल में रिप्रेजेंट हम लोग किससे करेंगे, इनकम से। तो वो ज़ीरो तो हो सकता है, ज़ीरो सेविंग्स हो सकती है, लेकिन इनकम के बराबर सेविंग्स नहीं हो सकती है। इसलिए ये इसकी वैल्यू तो ज़ीरो हो सकती है लेकिन इसकी वैल्यू वन नहीं हो सकती है, ठीक है ना। कई बार वन मार्क्स के क्वेश्चन में आपके पास पूछा जाएगा कि ये एपीएस की वैल्यू और एमपीएस की वैल्यूज़ किस तरह से, एक्सट्रीम वैल्यूज़ किस तरह से हो सकती हैं, वो आपको द-, बताना पड़ेगा इंस्टेंटली, आपके नॉलेज का टेस्ट हो सकता है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान आप लोग रखना है, ठीक है। तो APS can never be more than one, ठीक है। एपीएस बिल्कुल हम इनकम से ज़्यादा सेविंग्स नहीं कर सकते, इसलिए इसकी वैल्यू मोर देन वन कभी भी नहीं हो सकती है। APS rises with rise in income, है ना, जैसे जैसे इनकम बढ़ती है वैसे वैसे हमारा जो है एपीएस भी बढ़ना शुरू हो जाता है, यानी एवरेज प्रोपेंसिटीज इसकी बढ़नी शुरू हो जाती है, हमारी इंक्लाइनेशन, अ, सेविंग की वो बढ़ती जाती है, ठीक है। MPS varies between zero and one, ठीक है। अब ये तो आ रहा आपका एपीएस के बारे में, ठीक है। अब एमपीएस क्या है, एमपीएस की जो वैल्यू है वो हमारी ज़ीरो और वन के बीच में वैरी करती है, तो इसकी स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो, और जो बिगेस्ट वैल्यू है, लार्जेस्ट वैल्यू है, ये वन होगी, ठीक है। उसी के बीच में इसका जो है, अ, वेरिएशन आएगा नंबर का, ठीक। MPS will be equal to zero if entire additional income is consumed, है ना। अगर सारी इनकम हमारी कंज्यूम हो गई, जितनी की इनकम, एडिशनल इनकम की बात यहाँ पर हो रही है, डेल्टा इनकम की बात हो रही है, ठीक है ना। डेल्टा मतलब चेंज, जितनी भी इनकम चेंज हुई, अगर वो जो है हमारी, अ, इनकम, एडिशनल इनकम कंज्यूम हो गई, तो उस वक्त हमारा एमपीएस क्या दिखाई देगा, ज़ीरो, मतलब कोई मतलब नहीं है सेविंग का, ठीक है, क्योंकि सारी इनकम तो कंज्यूम हो गई तो सेविंग का मतलब ही नहीं बना, ठीक है। MPS will be equal to one if entire additional income is saved, ठीक है। अगर कुछ कंजम्पशन नहीं हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ, सारी इनकम सेव हो गई, उस वक्त हमारी एमपीएस क्या हो जाएगी बेटा, वन, ठीक। MPS can not be greater than one because delta S can not be greater than delta Y. Naturally कि इनकम से ज़्यादा कभी भी सेविंग हो ही नहीं सकती, तो फिर उसका चेंज कैसे हो सकता है, तो इसलिए ये हमारा MPS can not be greater than one, right. So ये जो है कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स हैं जो कि आपका एपीएस और एमपीएस को के लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक है। और ये कभी भी आपका नॉलेज इसमें टेस्ट किया जा सकता है एग्जाम में, और वन मार्क्स के क्वेश्चन में इसमें से कोई भी एक पॉइंट आ सकता है, इसलिए आप ज़रा इसमें इसको माइंड में रखना है, ठीक है। अब आइए इसका डिफरेंस हम लोग देख लेते हैं। जिस तरह से हमने एमपीसी और एपीसी का हमने जो है डिफरेंस देखा था, उसी तरह से एपीएस और एमपीएस का भी डिफरेंस है। तो ये हमारा क्या आता है, रेशियो ऑफ टोटल सेविंग्स, है ना, उसमें कंजम्पशन था, इसमें सेविंग्स है, करस्पॉन्डिंग टू द इनकम. आप देख सकते हैं ये फॉर्मूला है सेविंग्स अपॉन इनकम। इसी तरह से ये change of savings upon change of income, ये पॉइंट ऑफ टाइम में, एक पॉइंट ऑफ टाइम में, है ना, ये मेजर किया जाता है, लेकिन ये एक ड्यूरेशन लगता है over the period of time. क्यों ड्यूरेशन लगता है? क्योंकि अगर हम लोग सी पॉइंट से डी पॉइंट तक जाते हैं तो कुछ तो टाइम लगेगा ना, कुछ हमको रुकना पड़ेगा, कुछ ट्रेवल करना पड़ेगा, उसमें हम हमारा समय लगेगा। तो उस ड्यूरेशन में इसी वजह से हमारा जो है एमपीएस का ड्यूरेशन में मेजरमेंट होता over the period of time, right. Then representation, ये point on the saving curve, किसी एक पॉइंट पर आपने अभी देखा कि एक पॉइंट पर हमने इसको रिप्रेजेंट किया था एपीएस को, जबकि एमपीएस को हमने मेजर किया था curve with respect to previous point. हमको एक, हमको दो पॉइंट्स के बीच में, है ना, जब भी पॉइंट्स होंगे टू पॉइंट्स के बीच में हमें यहाँ पर मेजरमेंट मिलेगा एमपीएस का, ठीक। Negative value APS can be negative, मतलब कैन बी नेगेटिव मतलब ये डिससेविंग हो सकती है। कब हो सकती है? जब हमारी इनकम ज़ीरो होगी या फिर हमारा कंजम्पशन हमारी इनकम से हाई होगा, ठीक है, तब हमारी इनकम जो है एपीएस की वैल्यू हमारी नेगेटिव हो सकती है। But MPS can never be negative as change in consumption can never be more than change in income, ठीक है ना। तो एमपीएस हमारा कभी भी इस तरह से नेगेटिव नहीं होगा, ठीक है। ओके फाइन। नाउ अब ये आता है एक important aspect, relation between APC and APS. तो कई बार हमने यहाँ पर आपको बताया एपीसी और एपीएस प्लस उसी के रेस्पेक्ट में हमारा एमपीसी और एमपीएस भी आता है, ठीक है। तो ये किस तरह से इक्वल्स टू वन हो सकती है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम लोग वैल्यूज को पुट करेंगे, यहाँ पर इसको हम लोग फाइंड आउट भी कर सकते हैं। APC is what, C upon Y, ठीक है, प्लस ये हमारा क्या आ गया, APS is S upon Y, clear. Equal इसमें अब हमारा देखिए C upon Y is what? C upon Y, इसमें अब हमारा ये कॉमन हमने Y ले लिया, C प्लस S कर दिया, ठीक है। इट मीन्स एक चीज़ और हमारे पास आ गई, C प्लस S क्या होता है, Y, है ना, Y ही होता है। क्यों? Because Y equals to C plus S, मतलब इनकम या तो कंज्यूम होती है और इट इज सेव्ड, ठीक है। So it is also Y upon Y, it means this is 1। So इस तरह से हमारा APS plus APC equals to 1, इसको हम लोग कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। अब MPC plus MPS is 1, so again यहाँ पर हमारा delta C A C upon delta Y plus delta S upon delta Y, right, same as it is we had solved over there for APS and APC, ठीक है। उसी तरह से MPC और MPS को भी हम लोग कर सकते हैं। यहाँ पर एक एलसीएम लेंगे डेल्टा Y का, ठीक है। So delta C plus delta S, again ये हमारा क्या इम्प्लाई इम्प्लीमेंट होगा, यहाँ पर देखिए आप डेल्टा Y के फॉर्म में और फिर यहाँ पर ये delta Y which is also equals to 1। So in this way हमारा MPC plus MPS हमारा 1 आ सकता है, ठीक है ना। और वैसे भी इसकी वैल्यू हमारी हमेशा ऑलवेज इक्वल्स टू 1 होगी। एक चीज़ और नो नोट डाउन करने की बात है कि यहाँ पर जब भी हम लोग लेंगे तो एवरेजेस दोनों को लेंगे, ठीक है ना, average propensity to consume and average propensity to save. और जब हम मार्जिनल्स की बात करेंगे तो मार्जिनल्स ही सेविंग में भी लेंगे और मार्जिनल कंजम्पशन में भी लेंगे, ठीक है। ओके, सो Aggregate Demand के बाद एग्रीगेट सप्लाई एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इस चैप्टर का। सो इसको हम लोग देखते हैं ये एग्रीगेट सप्लाई क्या है, ठीक है। एग्रीगेट सप्लाई एक्चुअल में flow of goods and services है, जो कि एंटायर इकोनॉमी का फ्लो है, ठीक है ना, गुड्स और सर्विसेज का। क्लियर? तो it is the money value of final goods and services. मतलब अगर जो है उसका गुड्स का फ्लो है, इसका मतलब आउटपुट का फ्लो है, तो जो भी सेल्स हुई है ना, सेल्स हुई उसको डिस्ट्रीब्यूट किया गया फैक्टर्स को, जिन लोगों ने इसको बनाया था, ठीक है ना। किसके फॉर्म में हमने डिस्ट्रीब्यूट किया, हमने इसको रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, इस फॉर्म में, वेजेस के फॉर्म में हमने इसको डिस्ट्रीब्यूट किया, ठीक है ना। तो ये एंटायर इकोनॉमी का गुड्स फ्लो है जो कि सब लोगों ने कंट्रीब्यूट किया था और उसके बदले में उन लोगों को सेल्स, सेल्स के रिस्पेक्ट में, रिटर्न में उनको इस फॉर्म में पेमेंट मिली, ठीक है, rent, wages, interest and profit के फॉर्म में, ठीक है। तो ये मॉनेटरी फ्लो हुआ बेटा, ठीक। ये मॉनेटरी फ्लो, इसका मतलब क्या, एंटायर इकोनॉमी का monetary flow. This is the total output, है ना, total supply, total output of the economy, ठीक, total output of the economy. और ये टोटल आउटपुट हमारा किसके फॉर्म में, अगर हम लोग मनी के फॉर्म में कन्वर्ट करें इसको, तो ये हमारा आ गया इनकम, है ना, मॉनेटरी वैल्यू मतलब हमारी इनकम की वैल्यू, ठीक है ना। मनी वैल्यू मतलब हमारी किस फॉर्म में आ गई बेटा, ये इनकम के फॉर्म में आ गई मनी वैल्यू, मॉनेटरी वैल्यू, ठीक है। तो एंटायर इकोनॉमी की सप्लाई मतलब नेशन की सप्लाई, और अगर हमने इसको मनी के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया तो ये सारे फैक्टर्स को जो पेमेंट मिला वो हमारा क्या आ जाएगा, वो मॉनेटरी वैल्यू कहलाएगी और जो कि हमारी nationalincome हो सकती है, ठीक है ना। तो एग्रीगेट सप्लाई एक तरह से हमारी nationalincome ही तो है, क्योंकि हम लोगों का जितना भी कोई भी कंट्रीब्यूशन होता है उसके रिस्पेक्ट में इनकम अर्निंग होती है, सभी को हम लोग पेमेंट देते हैं, ठीक है। और वो one and the same thing, national output flow means national monetary flow means nationalincome, ठीक है ना। तो ये आउटपुट फ्लो है और ये हमारा उसके रिटर्न में मनी फ्लो है, इसका मतलब nationalincome. तो ये हम लोग इससे इम्प्लाई हो सकता है कि एग्रीगेट सप्लाई हमारी nationalincome के इक्वल होती है, ठीक है ना। सो, अब यहाँ पर देखें, the value of total output is distributed to the factors of production in the form of rent, wages, interest and profit. The sum total of these factor income at domestic and national level is termed as nationalincome, right? So हम लोगों ने जो भी factor income, factor payments distribute किया, वो हमारा, क्योंकि उन्होंने आउटपुट प्रोड्यूस किया था फैक्टर्स ने, उसको हमने किस फॉर्म में किया था, rent, wages, interest and profit. आपको पता है ना, four factors of production, land, labour, capital, enterprises. Land gets rent, Labour gets wages and capital gets interest and enterprise gets profit. ठीक है, तो वो हमारा क्या आ गया, अगर हम लोग domestic as well as national level की बात करते हैं तो वो हमारा क्या आ गया, nationalincome में काउंट होना शुरू हो जाएगा। तो एग्रीगेट सप्लाई या फ्लो ऑफ एंटायर इकोनॉमी और flow of output of entire economy will become the nationalincome of a country. ठीक है, अब ये इनकम नेशन की इनकम है तो वो इनकम या तो हमारी सेव होगी या फिर हमारी कंज्यूम होगी, जैसा कि हमने डिस्कस किया था। क्लियर? ये इनकम इधर इट इज कंज्यूम्ड और इट इज सेव्ड। ठीक है, तो इस वजह से ये इसके दो पार्ट्स हमारे एग्रीगेट सप्लाई के भी दो पार्ट्स हो सकते हैं, दैट इज से कंजम्पशन प्लस सेविंग्स, जो कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। ठीक है ना, और दोनों का रिलेशन डायरेक्ट रिलेशन है इनकम के साथ। जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी कंजम्पशन और सेविंग दोनों बढ़ेंगे। आप जरा देखिए, इसमें कंजम्पशन भी बढ़ा है और सेविंग भी बढ़ा है। अगर हम लोग इन दोनों को ऐड कर देते हैं तो ये हमको एक 45 डिग्री का कर्व बन करके तैयार होगा, जो कि हमारा एग्रीगेट सप्लाई कहलाएगा, जो कि इक्वल प्रोपोर्शन पे इस एंगल 90 डिग्री को डिवाइड करेगा। ठीक है, एग्रीगेट सप्लाई आप देख सकते हैं कि ये इनकम का, nationalincome को रिप्रेजेंट करता है। A S equals to Y equals to C plus S. Okay, तो इस तरह से हमारा ये 45 डिग्री का ये एंगल 90 डिग्री को हमने इक्वली, इक्वल प्रोपोर्शन में डिवाइड किया तो हमारा ये 45 डिग्री का कर्व तैयार हुआ, और जो कि हमारा C प्लस S से के एडिशन से मिल करके हमको फाइंड आउट हुआ और वो AS के फॉर्म में हमारा आया। क्लियर? जो कि हम बाद में जब इक्विलिब्रियम डिसाइड करेंगे तो उसमें हमारा बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा और बहुत ज़्यादा काम में आने वाला होगा। ठीक है, अब बच्चों एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है इस चैप्टर का, ex ante saving and ex ante investment. Actually ex ante है ना, ये एंड ये, ये सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट दोनों के साथ लगेगा। ठीक है ना, कई बार ये लोग जो है एक एक नंबर में हम लोगों का वन वन मार्क्स के रेस्पेक्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आ जाता है कि what is ex ante saving और what is ex ante investment.
So it is actually ex ante means it is a beforehand, जो हम प्लान करते हैं, ठीक है ना, उसको हम लोग बोलते हैं एक्स एंटी। तो अगर वो हमारा सेविंग्स के साथ लगा दिया जाए तो वो एक्स एंटी सेविंग, यानी the savings which anybody is planned. So it is a planning of savers और a households to save at different level of income, right? It is the planning of households और सेवर्स, ठीक है, जो लोग सेव करना चाहते हैं उसकी प्लानिंग ही एक्स एंटी कहलाती है, ठीक है। या इकोनॉमी में जितने भी लोग सेवर्स हैं उसको हम लोग एक्स एंटी सेविंग्स कह सकते हैं, उसको उसमें कंसीडर कर सकते हैं। अगर ये एक्स एंटी हमारा इन्वेस्टमेंट में लग गया तो अगेन ये इन्वेस्टर्स का प्लान है, ठीक है ना, कि वो किस तरह से डिफरेंट लेवल ऑफ इनकम में किस तरह से वो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ठीक है। तो it is a plan of firms और इन्वेस्टर्स, ठीक है। तो अब ये दोनों में आपने क्या देखा बेटा, प्लानिंग है ना, ये प्लानिंग इज इम्पोर्टेंट। तो एक्स एंटी का मतलब हमको समझने की बात है और बहुत ज़्यादा इसमें बहुत ज़्यादा कुछ, अ, डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है। और ये सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट के साथ यूज होता है। इसी के साथ एक और टर्म यूज होता है हमारा एक्स पोस्ट, ठीक है। एक्स पोस्ट मतलब होता है एक्चुअल, ठीक है। So actual saving and actual investment. So actual मतलब ex post saving means what is realised, actually क्या हो रहा है इस ड्यू, इस एट प्रेजेंट क्या, अ, इंसिडेंट हो रहा है उसको हम लोग एक्स पोस्ट कहेंगे, ठीक है ना। तो प्लानिंग हमने क्या किया था वो एक्स एंटी था, लेकिन एक्चुअली हमने क्या सेव किया वो एक्स पोस्ट सेविंग्स में आपको दिखाई देगा, ठीक है ना। तो ये कंसेप्ट हमारा एक्चुअल सेविंग्स का एक्स पोस्ट के साथ हमारी इकोनॉमी में आपको नजर आएगा, जो कि ड्यूरिंग अ ईयर यानी वन फाइनेंशियल ईयर के कंसेप्ट में आपको, अ, इसमें दिखाई देगा, ठीक है। एक्स पोस्ट इन्वेस्टमेंट के साथ भी ऐसा है कि एक्चुअली इन्वेस्टर्स ने कितना इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट किया, ठीक है। प्लानिंग नहीं, एक्स एंटी इन्वेस्टमेंट नहीं, ये प्लान्ड नहीं था, ये एक्चुअल में इन्वेस्टमेंट हुआ, ठीक है। और जब भी हम लोग इक्विलिब्रियम कंसेप्ट में जाएँगे तो हमारा जब भी ex post saving ex post investment के बराबर आएगा तो वही इक्विलिब्रियम होगा, मीन्स एक्चुअली दोनों एक दूसरे के साथ जब इक्वल होंगे, ठीक है ना। एक्चुअल इन्वेस्टमेंट और एक्चुअल सेविंग्स जब इक्वल होंगे, एक दूसरे के साथ बराबर आ जाएँगे, तो वही हमारा पोजीशन इक्विलिब्रियम का पोजीशन होगा या nationalincome डिटर्मिनेशन का जो है, अ, अ, पोजीशन होगा, ठीक है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं y equals to C plus S, ठीक है, Y हम लोग जानते हैं ना C प्लस S, और Y equals to C plus I भी होता है, क्योंकि Y हमने यहाँ पे किसको कंसीडर किया था, Y equals to A S, है ना, clear. Uh, Y equals to A S, तो A S हमारा आ गया, मीन्स जो इनकम इधर वी कैन सेव और we can invest, uh, consume, consume, right. और अगर हम लोग AD के फॉर्म में इसको देखते हैं बेटा, तो AD के फॉर्म में हमारा क्या आएगा, इधर इट इज कंज्यूम्ड और इट इज इन्वेस्टेड, ठीक है। तो जब भी हम लोग इक्विलिब्रियम जब पढ़ेंगे आगे के वीडियोस में, तो अब आप देखिएगा AD हमेशा AS के बराबर आएगा। क्लियर? इसका मतलब क्या हुआ, ये C plus S C plus I के बराबर आकर खड़ा हो जाएगा, है ना। देखिए आप C plus I C plus S के बराबर आके खड़ा हो जाएगा। यहाँ देखिए C plus S equals to C plus I, है ना। तो C C get cancelled out, तो इसका मतलब S equals to I। इसका मतलब ये हुआ कि जब हम लोग इक्विलिब्रियम चैप्टर में देखेंगे तो हमें दो अप्रोचेस के साथ चलना होगा, ठीक है ना। जो नेक्स्ट चैप्टर होगा हमारा वो दो अप्रोचेस में आएगा, the equilibrium of nationalincome, ठीक है, डिटर्मिनेशन ऑफ nationalincome और equilibrium of nationalincome at macro level जो बात हम करेंगे वो दो अप्रोचेस के साथ, एक AD और AS के साथ और दूसरा हमारा S और I के साथ का अप्रोच, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इसमें देखेंगे, ठीक, नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन हमारे पास कुछ इस चैप्टर के एक बेसिक कंसेप्ट्स रह गए हैं जो कि उसको भी आपको रिकॉल कर देना बेहद ज़रूरी है। That is full employment, voluntary unemployment and involuntary unemployment, ठीक है। तो फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है? फुल एम्प्लॉयमेंट एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें सभी लोगों को जॉब्स मिली हों, दोज हु आर, और लेकिन उसके साथ बेटा दो कंडीशंस होनी चाहिए। सब लोगों को जॉब मिल जाए ये तो ठीक है, लेकिन जो लोग विलिंग हैं और जो लोग एबल हैं, ये दो कंडीशंस होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। एबल और विलिंग किसके लिए? वर्क के लिए, ठीक है। जो, जो लोग, it is a situation in which all those who are able and those who are willing to work are working at the existing wage rate. ऐसा नहीं है कि कोई भी एबिलिटी है, लेकिन वो विलिंग ही नहीं है, तो इसका मतलब क्या हुआ, विलिंग नहीं है तो वो कंसीडर नहीं किया जाएगा इसमें, ठीक है ना। तो टू कंडीशंस इसमें चाहिए, ठीक है ना। ये सिर्फ और सिर्फ कॉन्टेक्स्ट में किसमें मेजरमेंट किया जाता है, वर्किंग पॉपुलेशन के कॉन्टेक्स्ट में इसको मेजर किया जाता है, ठीक है ना। और it implies that there is equilibrium in the labour market, मतलब लेबर मार्केट में जितना लेबर मार्केट की डिमांड है उतनी ही लेबर की सप्लाई है, ठीक है। तो यहाँ पर लेबर मार्केट में इसका इक्विलिब्रियम है। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि फुल एम्प्लॉयमेंट एक हंड्रेड परसेंट एम्प्लॉयमेंट देता है? इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि फुल एम्प्लॉयमेंट हंड्रेड परसेंट ऑफ एम्प्लॉयमेंट देता है, ठीक है। ये, ये ज़रूरी नहीं है कि फुल एम्प्लॉयमेंट हंड्रेड परसेंट का एम्प्लॉयमेंट देता है। ये फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम हमारा less than hundred percent of employment भी दे सकता है, जिसमें कि वेरियस कंडीशंस हम लोग लगा सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है हमारा वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है। वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट, ये वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट मतलब क्या, जो दोज हु आर वॉलेंटियर्स, हम लोग बात करते हैं ना, वॉलेंटियर्स मतलब जो कि अपनी इच्छा से जो है करना चाहते हैं काम, वॉलेंटरी, ठीक है। इसी तरह से वॉलेंटरी अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, मतलब क्या कि एक ऐसी सिचुएशन जब कोई भी पर्सन विलिंग नहीं होता है वर्क करने के लिए एट एग्जिस्टिंग वेज रेट, उसको वो वेज रेट पसंद नहीं होती है या कोई भी ऐसा रीजन होता है, एबल होता है, लेकिन वो उस पर उस कंडीशन में काम नहीं करना चाहता किसी भी रीजन से, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, उसने जानबूझ करके स्किप किया है, क्लियर। इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट, ये सिचु-, ये, ये इनवॉलेंट्री मतलब क्या कि एक्चुअली वो काम करना चाहता है लेकिन एग्जिस्टिंग वेज रेट पर या less than a slight less than the existing wage rate, but still उसको काम नहीं मिल रहा है, इसको इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट कहते हैं, जो कि आज की डेट में हमारे यहाँ पर बहुत सारी इकोनॉमी में बहुत सारे लोग अनएम्प्लॉयड दिखाई देते हैं, ठीक है ना। तो those who are able also and those who are willing also for work at existing wage rate, but they are not getting the work, right. ये हमारा क्या है, ये थ्री इंपॉर्टेंट बेसिक कंसेप्ट्स है जो कि आपको जानना चाहिए, क्योंकि ये भी एक एक नंबर के क्वेश्चन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस तरह से हमारा determination of income, output and employment का एक इंपॉर्टेंट चैप्टर जो कि बेसिक कंसेप्ट्स के साथ था, Aggregate Demand और एग्रीगेट सप्लाई का फिनिश हुआ और अब हम लोग जो है एक इम्पॉर्टेंट वीडियो के साथ मिलेंगे, जो कि इसमें हम लोग इक्विलिब्रियम डिटर्मिनेशन और मल्टीप्लायर के कंसेप्ट्स के साथ आएंगे। तब तक आप लोग इस वीडियो को देखिए और इसके इम्पॉर्टेंट कंसेप्ट्स को लर्न करिए। Thank you.